हेलो फ्रेंड्स, तो एक बार फिर स्वागत है आपका DataFlair वेब प्रोग्रामिंग के फ्री कोर्स में, जहां पर आज हम कुछ और HTML टैग्स की बात करने वाले हैं। इफ यू रिमेंबर, हमने लास्ट टाइम जिन टैग्स की बात की थी, दिस आर द टैग्स. हम लोगों ने इमेज टैग देखा था, है ना, मार्क्यू टैग हम लोगों ने बात की थी। Okay, this is what the tags. BG colour क्या होता है, on mouse over, stop, stop कैसे करना है, सी दिस वन, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। हेडिंग टैग्स की हम लोगों ने बात की थी। देन हम लोगों ने सबस्क्रिप्ट सुपरस्क्रिप्ट टैग की बात की थी, है ना, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन। लेकिन आज हम लोग बात करते हैं यहाँ पे the another important tag of HTML and that is what table tag. Table समझना आप कि जब भी आप अपना कोई HTML पेज बनाएंगे और अगर आपको डेटा को अरेंज करना है, मतलब प्रॉपर अरेंजिंग करना है, so table tag will help you, help you out a lot. वहां पर आपको टेबल टैग काफी हेल्प करेगा। तो देखते हैं टेबल टैग का क्या कॉन्सेप्ट है, टेबल टैग किस तरीके से हम यूज करेंगे। तो सी दिस वन, मैं एक नया इसी HTML पेज को हम सेव एज कर लेते हैं, ठीक है, और इसका नाम मैं रख देता हूं suppose table dot H T M L. This is table dot H T M L, ठीक है। अब इसमें मुझे अभी फिलहाल इस कोड की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, so I just remove this. Simple, हम अभी जो बेसिक टैग्स हैं HTML के, हम उनको लेके चलते हैं। तो अब यहाँ पर आप देखिए, टेबल मतलब एग्जैक्टली क्या है कि मुझे कंटेंट डिजाइन करना है। सपोज अगर मुझे, मैंने बोला कि मुझे स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन स्टोर करनी है, क्योंकि क्या होता है जब भी आप HTML CSS को यूज करेंगे डायनामिक एप्लीकेशन के लिए, फॉर एग्जांपल अगर आप पाइथन में कोई एप्लीकेशन बना रहे हैं या जावा में कोई एप्लीकेशन बना रहे हैं यूजिंग JSP सर्वलेट, या पाइथन में कोई एप्लीकेशन बना रहे हैं यूजिंग डी जेंगो, तो आपके पास बल्क अमाउंट ऑफ डेटा आएगा। लेकिन उस बल्क अमाउंट ऑफ डेटा को आपको एक प्रेजेंटेड वे में यूजर को शो करना है, राइट, एक टेबुलर फॉर्मेट में आपको यूजर को शो करना है। तो जब टेबुलर फॉर्मेट पे हमें डेटा डिस्प्ले करने की बात होती है तो वहां पर हम यूज करते हैं टेबल टैग। लेकिन टेबल बेसिकली तीन, जिसको हम बोले तीन ऑप्शन पे काम करता है। टेबल में हेडिंग्स होती हैं, टेबल में डेटा होता है और टेबल में रोज होती हैं, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल देखो आप, यदि मैं अभी यहाँ पर लिखता हूं to design a table tag, the जो टैग हम यूज करते हैं दैट इज अ टेबल। तो आपको जो भी टैग लिखना है वो टेबल और स्लैश टेबल के बीच में लिखना है, ठीक है। अब इस टेबल टैग में मुझे फिलहाल क्या चाहिए, एक रो, है ना, I want a row in a table. मैं आपको एक ऑप्शन बताता हूं, देखो आप, अगर मान लो मैंने पेन ब्रश ओपन किया और इस पेन ब्रश में अगर मान लो मुझे कुछ इस तरीके से टेबल बनानी है कि this is what the table, और इसमें मुझे चाहिए पहले एक रो, है ना, ये एक ऐसी row, I want this row, और इस रो में फिर हमें क्या चाहिए, अलग अलग कॉलम, समथिंग लाइक दिस। ये पहला कॉलम, ये दूसरा कॉलम। तो ये रो हम क्यों ले रहे हैं, suppose this is third column, तो ये रो मैंने ली है हेडिंग्स के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ लिख दिया नेम, है ना, दिस इज माई नेम। फिर मैं यहाँ पर अगली हेडिंग लेना चाहता हूँ, यहाँ पर मैंने लिख दिया सपोज मोबाइल नंबर, एड्रेस। तो इस तरीके से अगर आपको कोई एक टेबल डिजाइन करनी है HTML में, so that we are going to use this table tag. तो इस टेबल टैग को हम कैसे यूज करेंगे, देखो आप यहाँ पर टेबल में सबसे पहले हम क्या लेते हैं, रो, ठीक है। ये मैंने ली T R, T R is for table row, और ये ध्यान रखना ये सब टैग्स होते हैं, this are the sub tag. मतलब जो भी टैग हम लिखेंगे, सब टैग किसको बोलते हैं हम, जब किसी टैग को हम टेब, टे, अ, टैग के अंदर लिखते हैं। जैसे आपको याद है हमने लिस्टिंग टैग पढ़ा था, एल आई ओ एल, तो जो लिस्टिंग टैग थे हमारे वो सब टैग थे, ओके। तो यहाँ पर अगर मैंने लिखा सपोज टी आर, ओके, तो ये टी आर टैग में अब ये एक रो आ गई आपकी, ठीक है, दिस इज योर रो, आप इसको साथ में भी लिख सकते हैं। अब इस रो में मुझे क्या चाहिए, headings. So to get the heading we have T H tag, T H, ये देखिए we have a T H tag, ठीक है। इसको फॉन्ट साइज थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं हम, ठीक। तो अब इस टी एच में मुझे क्या करना है, इस टी एच में मुझे सपोज स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन है तो मैंने बोल दिया रोल नंबर, ओके। अब ये टेबल हम किसके लिए बना रहे हैं, तो हम एक ऊपर हेडिंग दे देते हैं। मान लो मैंने एच फोर में लिख दिया स्टूडेंट इंफॉर्मेशन, और अभी ये पूरा स्टैटिक कंटेंट होगा, this is completely a static content, right. तो ये मैंने पहली रो ली, पहली रो में आपने क्या ले ली, पहली हेडिंग। तो आप इसको कुछ इस तरीके से भी लिखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सी दिस वन, ये आपका पहला रोल नंबर आ गया। फिर मुझे नेक्स्ट हेडिंग लेना है, next heading for what, next heading मुझे लेना है नेम के लिए। फिर मुझे नेक्स्ट हेडिंग लेना है, and this is for what, suppose ये मुझे लेना है मोबाइल नंबर के लिए, ओके, एंड सो ऑन। मतलब आप इसमें हेडिंग्स और बढ़ा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया, अ, कोर्स, तो ये मैंने एक हेडिंग ली है। तो एक बार, एक बार इसका आउटपुट देखते हैं कि ये टेबल हमें किस तरीके से आउटपुट में दिख रही है, फिर हम उसमें कुछ और चेंजेस करेंगे, राइट। तो यहाँ पर अगर मुझे इसका आउटपुट देखना है, so I just save this और इसको हम ओपन करते हैं, सी दिस वन, ये टेबल, तो ये मेरी टेबल आ गई, this is what my table. लेकिन ये टेबल अभी बिल्कुल एक सिंपल सी दिख रही है, राइट। तो यहाँ पर आप देखो, एक काम करते हैं, इसको हम फॉन्ट टैग में ले लेते हैं। ये जो स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन है, ये मैंने बोल दिया font colour equal to suppose red, size equal to suppose 5, ठीक है, और ये स्लैश फॉन्ट, ये हमने फॉन्ट टैग लिया। अब ये जो टेबल आपको अभी दिख रही है, see this one, this table is not look like actually a table. आप इसको अगर देखोगे तो ये देखो, आप ये रिसेंट में है, ये अभी ये टेबल मुझे टेबल जैसा लुक नहीं दे रही है, राइट। वो इसलिए क्योंकि यदि आपको टेबल में आपको लेनी पड़ेगी बॉर्डर, मतलब we have to use border in the table, कि आपको टेबल की थिकनेस कितनी चाहिए, राइट। तो जैसे यहाँ पर हमने लिखा suppose font colour equal to, इसको थोड़ा सा मैं 10 कर देता हूँ, बॉर्डर इक्वल टू सपोज मैंने लिखा 1, border is what, it is an attribute of table tag. Table tag की प्रॉपर्टी होती है बॉर्डर, जिससे आप टेबल में बॉर्डर लेके आ सकते हैं। तो आप देखो, यदि मैंने टेबल में बॉर्डर लेके आया हूँ, so now this, now it is look like something a table, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा नीचे लेते हैं हम, तो यहाँ पर क्या टैग पड़ा था हमने, B R. With the B R tag we can break the row, मतलब टेबल थोड़ी सी आपकी नीचे आ जाएगी। देखो आप दिस वन। तो ये जो टेबल है, अब अगर आपको लगता है टेबल की भी साइज छोटी है तो अपन उसको तो खैर बढ़ा लेंगे फॉन्ट टैग को यूज करके, नॉट एन इशू। लेकिन टेबल में पहले आपको टी एच का मीनिंग समझ में आया, व्हाट इज टी एच, कि जब भी किसी टेबल में एक रो में आपको हेडिंग चाहिए, so that we will go for this T H tag, वहां पर हम टी एच टैग को यूज करते हैं। अब अगली रो ली मैंने T D, this is T D and slash T D. अब इस td और स्लैश td के ये मुझे अगली रो चाहिए पहले तो सपोज, सॉरी, तो हमने क्या लिया T R and slash T R, ये नेक्स्ट रो। अब इस नेक्स्ट रो में अब मुझे हेडिंग नहीं चाहिए, अब मुझे डेटा चाहिए। तो डिफरेंस ये है, जो हेडिंग वाला पार्ट होता है वो थोड़ा बोल्ड में दिखता है, है ना। जो भी आप हेडिंग पार्ट लेंगे that is something in small bold में दिखेगा आपको, ठीक। और जो आपका डेटा वाला पार्ट होता है that data part is normal, जैसे मैंने लिखा td, तो अब पहला रो में पहला डेटा रोल नंबर ये लिख दिया आपने 101 स्लैश td, समझ रहे हैं आप। देन मुझे अगला डेटा चाहिए तो td में मैंने क्या लिख दिया, नाम। सपोज आपने नाम लिख दिया वॉट एवर विशाल शर्मा, ये आपका नेक्स्ट td में आ गया, ठीक है। अभी हम डेटा स्टैटिक दे रहे हैं, डोंट वरी, फिर हम बाद में डायनेमिक एप्लीकेशन के लिए भी इसको यूज करेंगे। फिर अगला क्या है अपना मोबाइल नंबर, तो अगले td और स्लैश td के बीच में मान लो मैंने मोबाइल नंबर लिख दिया 1 2 3 4 5 6, ठीक। एंड then next td और स्लैश td, इसके बीच में हमने लिख दिया कोर्स, सपोज बीटेक। तो this is what my table row, मतलब नेक्स्ट रो में आपने क्या ले लिया, डेटा। देखो आप क्या हो रहा है, ये आपकी टेबल, इससे आपकी टेबल जनरेट हुई है। इस टेबल में हमने पहली रो में हेडिंग ली, फिर मुझे नेक्स्ट रो चाहिए। और अब क्वेश्चन आता है सर ऐसी कितनी रो बढ़ाएंगे, तो यही तो मैं आपसे बोल रहा हूं, जब हम अभी हम केवल HTML में टेबल डिजाइनिंग की बात कर रहे हैं। <clears throat> अब क्वेश्चन ये है कि सर इसमें अगर मुझे 25 रो चाहिए तो ऑब्वियस सी बात है हम एक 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 करके थोड़ी ना रो लिखेंगे, वहां पर फिर हम प्रोग्रामिंग की बात करेंगे जहां जावा स्क्रिप्ट आपकी हेल्प करेगा। अभी स्टाइलिश टेबल बनानी है तो सीएसएस आपकी हेल्प करेगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप पहले HTML समझें, फिर HTML में स्टाइल करने के लिए सीएसएस लेके आएंगे, फिर HTML CSS से जब स्टाइलिंग हो जाएगी तो प्रोग्रामिंग करने के लिए जावा स्क्रिप्ट को लेके आएंगे। बात समझ में आ रही है? तो अभी केवल HTML आपको क्या कर रहा है, एक पेज बनाने के लिए टैग्स प्रोवाइड कर रहा है, इसकी स्टाइलिंग नहीं कर रहा है। मतलब ये तो अभी हम केवल घर बना रहे हैं, अभी आपका घर रेडी हो जाएगा, फिर घर रेडी होने के बाद फिर हम उसमें स्टाइलिश की बात करेंगे कि आपको किस तरीके के पर्दे लगाना है, कैसा लुक एंड फील देना है, फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम उसमें प्रोग्रामिंग की बात करेंगे। बात समझ में आ रही है? ठीक है। So this is what td tag. अब देखो, अब आपकी टेबल का लुक आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा है। This is what ये table 101 Vishal Sharma, okay, 1 2 3 4 5 6 BTech. अब ये मेरा पहला डेटा आया, राइट। अब इस अगर मान लो मुझे एक और डेटा चाहिए तो I can just copy this, मैं इसको कॉपी करके फिर से पेस्ट करता हूँ and I just change this 102। मान लो मैंने विशाल की जगह लिख दिया मनीष, मनीष गुप्ता सपोज, ठीक है, एंड then इसका mobile number 221133 whatever, and suppose इसका कोर्स है M tech. This is my second data. ऐसे ही आपने तीसरा डेटा ले लिया, सपोज आपने ले लिया थर्ड, मतलब this is simple a table tag 103। मान लो यहाँ पर हमने ले लिया नेक्स्ट डेटा विकास, ठीक है, Vikas Verma, okay, and then इसका data 112233 and again it is a course is same M tech. तो अब मैं अगर इसको देखता हूँ so this table look like something this. तो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है, टेबल टैग कब यूज करेंगे हम? जब भी आपके पास कोई इंफॉर्मेशन है और उस इंफॉर्मेशन को आप टेबुलर फॉर्मेट में डिस्प्ले करना चाह रहे हैं, राइट। अब क्वेश्चन आता है सर ये तो अभी हमने स्टेटिक इंफॉर्मेशन ली है, बिल्कुल ली है, लेकिन फ्यूचर में जब यही पेज पाइथन जावा के साथ आएगा तो डेटाबेस से इंफॉर्मेशन आएगी। अभी हम काफी दूर हैं उस चीज से कि डेटाबेस क्या होता है all those thing. As a beginner अगर हम अभी बात करें तो हमें केवल टेबल पे फोकस करना है अभी, राइट। अब इस टेबल में जैसे जैसे आप बॉर्डर बढ़ाते जाएँगे, जैसे मान लो, और ये भी समझना, ये तो एक सिंपल फॉर्मेटिंग टेबल है अभी। अगर आपको लगता है टेबल में आपको रो का कलर चेंज करना है, पर्टिकुलर रो को आपको कुछ अलग डिफरेंट कलर में लेके आना है, so you, you can go for, मतलब हर टेबल के हर टैग की अपनी एक प्रॉपर्टी होती है। जैसे देखो आप पहले बॉर्डर को समझते हैं। अभी मैंने बॉर्डर 1 लिखी है तो 1 बॉर्डर पे मुझे टेबल की थिकनेस दिख रही है। अब मैं इसको 3 करता हूँ, सी this one, क्या इफेक्ट दिखा आपको? टेबल की बॉर्डर का थिकनेस चेंज हो गई। यदि मैं इसको कर देता हूँ 9, सी this one, save जरूर करना है। सी जैसे जैसे आप बॉर्डर की साइज बढ़ाते जाएँगे वैसे वैसे उसकी थिकनेस बढ़ती जाएगी, ठीक है। अब मान लो अगर मैंने यहाँ पर लिखा BG colour, suppose BG colour equal to suppose मैंने लिख दिया सान, ये कलर होता है, कलर का नाम है, see it is something look like this, पूरे बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया आपकी टेबल का। समझ में आई बात आपको? और यदि आपको लगता है कि सर मुझे इस टेबल में पर्सन की इमेज भी चाहिए, चलो अभी पहले बीजी कलर की बात कर रहे हैं तो पहले पूरा बीजी कलर ही देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे की बात करेंगे। अब मैंने बोला कि सर मुझे पूरी टेबल का कलर चेंज नहीं करना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने क्या किया, हम HTML colour code पे गए, है ना, यहाँ पर हमने लिखा W W W dot Google dot com H T M L colour code.
HTML colour codes, right. अब इस HTML colour codes में मान लो हमने कुछ एक लाइट कलर लिया है ना, suppose this is a light colour, ये ये ऐसा कुछ लाइट कलर हमने ले लिया ये। अब ये जो कलर है ये अगर मुझे चाहिए तो मैंने इसको क्या किया, कॉपी कर लिया। मैंने आपको बताया था पहले भी कि आपको जो भी कलर चाहिए you can just copy this colour, ये मैंने कॉपी कर लिया, दिस सी दिस वन। और अब मैं चाहता हूं कि मुझे टेबल में हर एक रो एक एक छोड़ के, जैसे मान लो मैंने लिखा बीजी कलर, तो अब मैं इसको यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ये पहली रो, फिर सेकेंड रो के बाद सॉरी इसको हम यहां लेते हैं, suppose this is BG colour, ठीक है। फिर एक रो के बाद मैंने इसका बीजी कलर चेंज कर दिया, ठीक है। और ये मैंने कुछ एक डार्क कलर लिया है यहाँ पे, ये सपोज, ठीक है, हेडिंग का कलर मैंने थोड़ा सा डार्क ले लिया। मतलब लुक एंड फील है, HTML is not about look and feel कि आप कितना अच्छा पेज अपना डिजाइन कर सकते हैं। तो आप देखो, अब अगर मैं इस टेबल का लुक एंड फील देखता हूँ, रिफ्रेश, तो ये कुछ इस तरीके से मेरा कलर चेंज हो गया। बात समझ में आ रही है? अगर आपको लगता है कि आपको टेबल में हर डेटा की फॉन्ट साइज बढ़ानी है, you can just use font tag, font size equal to, suppose मैंने लिख दिया टेन, और ये फॉन्ट टैग हमने टेबल के बाद लास्ट में जहां भी आपकी टेबल टैग क्लोज हो रही है वहां पर हमने इस फॉन्ट टैग को क्लोज कर दिया, स्लैश फॉन्ट। लेट्स सी, अच्छा okay, this font tag is not applicable on table, उसके लिए आपको इंडिविजुअल जाना पड़ेगा और you can go for individual tag, मतलब font tag is not applicable, table पे डायरेक्टली अप्लाई नहीं होगा फॉन्ट टैग। अगर आपको इंडिविजुअल चेंज करना so that is okay, otherwise we'll go for style sheet concept for that, don't worry. तो ये टेबल में आपको बॉर्डर का कॉन्सेप्ट समझ में आया, बीजी कलर का कॉन्सेप्ट समझ में आया, ठीक है, कि बीजी कलर मतलब you can change the colour of, मतलब आप किसी का भी कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बोला सर मुझे विशाल शर्मा को अलग कलर में देखना है, तो I can just go BG colour equal to red. तो आप देखो, मैंने save it, this particular cell colour is change. तो ये जो होती है सेल होती है, this are the cell of the table. Table में रो है, टेबल में कॉलम है, टेबल में सेल है। बात समझ में आ रही है? And we can also change the cell type, we can also change the style of the table. लेकिन अभी केवल बेसिक टेबल की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको फिर बोला है to add styling in this table we have to go for CSS, जो कि हमें अभी नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। एक साथ दोनों अगर हम पढ़ेंगे तो कंफ्यूजन क्रिएट होगा, राइट। तो पहले हमने अभी सिंपल टेबल टैग की हम बात कर रहे हैं कि how to create a table in HTML की HTML में आपको अगर टेबल क्रिएट करना है then simply how to create a table, ठीक है। तो ऑप्शन आपको समझ में आया इसके, टेबल में tr का मतलब क्या है, what is th tag, what is td tag, है ना। td मतलब टेबल डेटा, th मतलब टेबल हेडिंग, tr मतलब टेबल रो, ओके।
And all this tag work under table tag. कि आपको जो भी टैग यूज करना है you have to go for table tag, कि टेबल में आपको अपनी पूरी टेबल डिजाइन करनी है। क्लियर है? तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि how to generate a table in HTML, कि HTML में हम टेबल किस तरीके से क्रिएट करेंगे। And this is a simple table tag, nothing else in that. पहले आप इतनी प्रैक्टिस करें, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे हम टेबल में स्टाइलिंग ऐड करने की बात करेंगे कि how to add stylings in tables, कि कैसे हम टेबल्स को अलग-अलग स्टाइल फॉर्मेट में बनाएँगे विथ सीएसएस। तो पहले अभी हमने टेबल पढ़ी है, नेक्स्ट स्टेप में हम बात करेंगे टेबल विथ सीएसएस, कि how to add CSS style sheets in table. Okay, अब इसी में देखो आप, चलिए अभी एक और ऑप्शन बताता हूँ। यदि मान लो आपको लगा कि सर मुझे एक और हेडिंग देना है फोटो, मतलब एक हेडिंग देना है फोटो की, मुझे हर स्टूडेंट की फोटो भी चाहिए, सी दिस वन। अब आपने एक कॉलम ऐड कर लिया फोटो वाला, okay, this photo can not be tag ठीक, लेकिन अब फोटो भी तो लाना ही ना मुझे, तो अब मैं क्या करूँगा, ये जो टैग है मान लो td, अभी अपने पास फोटोज कितनी है देखते हैं, ये td। अब मुझे ये जो भी पर्सन है विशाल शर्मा, सपोज इसकी फोटो लेके आनी है, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे कौन सा tag, I M G, I M G S R C equal to, याद है हमने इमेज टैग पढ़ा था, if you remember, see this one. मैं आपको बताता हूँ कि हमने इमेज टैग देखा था एक, जिससे how to get an image in table, है ना, आपको याद नहीं होगा शायद, ये देखो ये अपना इमेज टैग था, ठीक है। ये इमेज टैग आप टेबल में लेके आ सकते हैं, मतलब आपको उसकी विड्थ हाइट सेट करनी पड़ेगी। मान लो ये इमेज टैग मैंने लिया, ठीक है, I M G S R C, फिर हमने इसमें अलग अल्टरनेट टेक्स्ट की बात की थी, विड्थ हाइट की बात की थी कि how to set width height in a table. तो यदि मान लो मैं इस इमेज टैग को, ठीक है, इस इमेज टैग को अगर मैं टेबल में ले लेता हूँ, सपोज ये मेरी टेबल टैग है, मैंने टेबल में इमेज ले ली, जी चेंजेस हम कर देंगे इसमें, ठीक, वन डॉट जेपीजी। अब इसको मैंने शॉर्ट कर दिया eighty by eighty pixels, border भी, अभी बॉर्डर की तो हम बात ही नहीं कर रहे, बॉर्डर मुझे नहीं चाहिए अभी, ठीक। तो अब आप देखो, अब आप जब इसको देखोगे so you will find, okay just moment, see this is what image you will get in table. ये टेबल में आपकी एक इमेज आ गई, नो डाउट वो विशाल शर्मा की इमेज नहीं है, is respectable doctor APJ Abdul Kalam sir, but I don't have an image of Vishal Sharma, that's why I put it there, right. तो मैंने वहाँ पे विशाल शर्मा की जगह जो इमेज ली है वो सेकंड इमेज है, समथिंग एल्स, ओके। तो अब मान लो अगर यहाँ पर मैंने सेम टैग यहाँ भी यूज कर लिया, ठीक, और इमेज चेंज कर दी, सपोज वन डॉट जेपीजी की जगह हमने ले लिया टू डॉट जेपीजी। सिमिलरली मैंने यहाँ कहाँ लेना है आपको समझ में आ रहा है, td टैग में लास्ट कॉलम जो है अपना, ठीक, ये मैंने ले लिया three dot JPG, so you will find this table, ये आपकी इमेजेस आ गई, सी दिस वन, अभी आपकी इमेजेस क्रिएट हो गई, सो दैट ऑटोमेटिकली अभी आपके टेबल की साइज बढ़ रही है। आप चाहें तो इमेज की पिक्सल्स को कम भी कर सकते हैं, ठीक है, this is fifty by fifty, अभी हमने इसको 50 बाय 50 कर दिया सारी इमेजेस को। Okay, so now you see this, ये आपकी टेबल टैग का ऑप्शन आ गया। So this is how to generate table in HTML कि tr क्या है, td क्या है, th क्या है, how to change the background colour, how to change the cell colour, ठीक है। I hope you can understand and I hope you can like this video how to generate table in HTML। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फिर कुछ और नए टैग्स के साथ। ये हमने बात की है अभी केवल टेबल टैग के बारे में। ओके, ठीक है, थैंक यू सो मच।